हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम busy software की shortcut keys को जानेंगे। हम कुछ ऐसी shortcut keys के बारे में बात करेंगे, अगर हम इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करते हैं तो ये shortcut keys यूज़ होनी ही होनी है। अब हम कोई भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं तो उसके अंदर जो सबसे पहली चीज़ होती है वो होती है सेल और परचेज। Busy accounting software के अंदर सेल वाउचर ऐड करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एफ एट। ये हमारा सेल वाउचर ऐड करने के लिए ओपन हो गया है। अब इनसे रिलेटेड जो भी वीडियोस होंगी, sale voucher, purchase voucher, cheque को कैसे प्रिंट करते हैं और बैंक रिकंसिलेशन, कंप्लीट प्लेलिस्ट का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। आप वहां से जाके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं परचेज वाउचर की। परचेज वाउचर को ऐड करने के लिए शॉर्टकट की है ऑल्ट एफ नाइन। रिसिप्ट वाउचर के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एफ सिक्स। पेमेंट वाउचर के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एफ फाइव। ऐसे ही जर्नल वाउचर के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एफ सेवन। अब ये है हमारी basic shortcut keys. अब हम जानते हैं advance shortcut keys. यहाँ पर मैं जो भी shortcut keys आपको बता रहा हूँ, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या इनको कहीं पर आप नोट कर सकते हैं। अब हम जानते हैं कि अगर हमको किसी का लेजर ओपन करना है तो उसकी शॉर्टकट की क्या है। तो किसी का भी लेजर ओपन करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे कंट्रोल एल। जिसका भी लेजर हमको ओपन करना है उसका नाम हम यहाँ पर बता देंगे। ओके के ऊपर हम प्रेस करेंगे, लेजर हमारा ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जैसे ये बिल है इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। अब किसी भी वाउचर को प्रिंट करने के लिए वाउचर की बात हो रही है, वाउचर हमारा कोई भी हो सकता है, परचेज, सेल, पेमेंट, रिसिप्ट या और कोई भी। तो किसी भी वाउचर को प्रिंट करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट पी। अभी यहाँ पर आ रहा है परचेज इनवॉइस। हम जो भी वाउचर प्रिंट करेंगे वो चीज़ हमको यहाँ पर शो होगी। तो यहाँ पर हम परचेज इनवॉइस सिलेक्ट करेंगे और प्रिंट के ऊपर क्लिक करके हम इसको प्रिंट कर लेंगे। किसी भी वाउचर को मेल करने के लिए हम ऑल्ट एम प्रेस करेंगे। जिसको भी हम मेल भेजना चाहते हैं उसकी मेल आईडी हम यहाँ पर डाल देंगे और सेंड के ऊपर क्लिक करेंगे। मेल हमारा सेंड हो जाएगा। इसके बाद अगर हम किसी वाउचर को कैंसिल करना चाहते हैं तो उसकी शॉर्टकट की है ऑल्ट एक्स। किसी भी वाउचर को कैंसिल करते वक्त एक बात ध्यान में रहे, जो भी वाउचर हम कैंसिल करेंगे वो वाउचर पार्टी के अकाउंट के अंदर शो नहीं होगा। उसके अंदर जो भी हमने आइटम डाली है और वैल्यू डाली है दोनों जीरो हो जाएंगे।
अब ऐसे ही वाउचर को वापस से एक्टिवेट करने के लिए हम सेम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एक्स। अब हम जानते हैं कि किसी वाउचर की हम डुप्लीकेट एंट्री कैसे करेंगे। जैसे यहाँ पर ये पेमेंट वाउचर है, यहाँ पर सारे अकाउंट सेम ही रहेंगे। जैसे यहाँ पर गड्ढा इलेक्ट्रॉनिक्स है तो यहाँ पर सेम यही रहेगा, कैश है तो कैश ही रहेगा। बस यहाँ पर हमारी डेट चेंज होनी है और अमाउंट चेंज होना है। तो इसके लिए शॉर्टकट की हम यूज़ करेंगे F twelve डुप्लीकेट वाउचर, इसको हम सेलेक्ट करेंगे, अपनी एंट्री को हम यहाँ पर कर लेंगे। अब हम चार ऐसी शॉर्टकट कीज़ को जानते हैं जो कि बहुत ज़्यादा यूज़फुल हैं, पर इन शॉर्टकट कीज़ का कैसे यूज़ करना है ये बहुत से लोगों को पता ही नहीं होता। इन शॉर्टकट कीज़ को समझने के लिए इस परचेज वाउचर को मैं ओपन कर लेता हूँ। इस परचेज वाउचर के अंदर हम देखेंगे कि हमारे पास पाँच आइटम हैं। इन पाँच आइटम में से हमको इस आइटम को हटाना है, तो इसके लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे F9। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वो आइटम हट गई है। अब ऐसे ही यहाँ पर हमको बीच में आइटम इंसर्ट करनी है, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे इंसर्ट की का। यहाँ हम देखेंगे कि एक ब्लैंक रो ऐड हो गई है। अब ऐसे ही हमारी एक शॉर्टकट की है कैलकुलेटर के लिए। हमको सॉफ्टवेयर के अंदर ही कैलकुलेटर का यूज़ करना है, तो कैलकुलेटर यूज़ करने के लिए हम शॉर्टकट की प्रेस करेंगे F10। यहाँ पर जो ये कैलकुलेटर है इसका मतलब ये नहीं है कि हम खाली नंबर्स को ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे। अभी जैसे हम इस वाले सेल के ऊपर हैं, ये है क्वांटिटी वाली फील्ड। अब अगर हम यहाँ पर कैलकुलेटर का यूज़ करते हुए नंबर को ऐड करते हैं, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर हम नंबर्स लेते हैं 50, 20 और 40। यहाँ पर आ गया 110। अब हमको इस नंबर को इस सेल के अंदर लेके आना है, तो हम कैलकुलेटर के ऊपर ही एक बार और एंटर प्रेस करेंगे तो जो भी कैलकुलेटर के अंदर नंबर होगा वो हमारा फील्ड के ऊपर आ जाएगा। किसी भी वाउचर को डिलीट करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे F8। किसी भी आइटम के अंदर या अकाउंट के अंदर मॉडिफिकेशन करने के लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट एम। अब अगर हमको किसी अकाउंट की मंथली समरी देखनी है तो उसके लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट ए।
जिस भी अकाउंट की हमको समरी देखनी है उसको हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। कब से कब तक की समरी देखनी है वो टाइम पीरियड हम यहाँ पर बता देंगे कि कब से कब तक की समरी हमको चाहिए। ओके के ऊपर हम प्रेस करेंगे। ऐसे ही अगर हमको किसी आइटम की मंथली समरी देखनी है तो उसके लिए हम शॉर्टकट की यूज़ करेंगे ऑल्ट आई। जिस भी आइटम की हमको समरी देखनी है उसको हम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। टाइम पीरियड बताएंगे कि कब से कब तक की समरी हमको चाहिए। ओके के ऊपर हम प्रेस करेंगे। आइटम की समरी हमारे सामने आ जाएगी। ये हमारी शॉर्टकट कीज़ हैं। बाकी कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होती है तो इस वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। इनके अलावा अगर आपको कोई और शॉर्टकट की पता है तो उनको आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। Thanks for watching.